आज के वीडियो में हम बताने वाले हैं आपको injection किस तरह से, किस सेफ्टी से पेशेंट को लगाएं। तो यहाँ पे देखिए, ये injection को इस तरह से डाइल्यूट करना होता है। जो आगे निडल वाला पार्ट है उसको बिल्कुल भी टच नहीं करना है आपको हैंड से, और आप चाहें तो ग्लव्स का यूज़ भी कर सकते हैं। नॉर्मली पेशेंट को अगर वैसे कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, कुछ ज़्यादा सीरियस कंडीशन नहीं होती है, तो आप नॉर्मली सर्जरी वाले पेशेंट्स को, मेडिसिन वाले पेशेंट्स को इस तरह से भी injection लगा सकते हैं। बट ये ज़रूर ध्यान रखें कि जो ये injection होती है, वायल होती है, इसके ऊपर जो रबड़ होता है जिसमें injection को डाला जाता है, और इसको आपको टच नहीं करना होता है। ये देखिए, बिल्कुल भी आपको उसको रबड़ को टच नहीं करना है और निडल को भी बिल्कुल टच नहीं करना है। इससे पेशेंट को इन्फेक्शन होने का ख़तरा बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। इसी तरह से आपको ये इंस्ट्रक्शन फॉलो करने हैं। जब भी आप injection लगाते हैं तो आपको ऐसी इंस्ट्रक्शन के साथ में injection लगाना चाहिए कि निडल को और वायल के जो रबड़ पे, मुंह पे आपको बिल्कुल भी हाथ टच नहीं करना है और इसी सेफ्टी के साथ में injection लगाना है, तो पेशेंट के लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। ये देखिए, हमने यहाँ पे निडल पे कैप लगा दिया है। अब इसको हम यहाँ से हटाएंगे। तो कभी-कभी ऐसा होता है कि आपके पास ग्लव्स नहीं होते हैं, ऐसे में आप बिना ग्लव्स के किस तरह से ये करेंगे, तो यहाँ पे आपको इस तरह से यूज़ करना है injection.